बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जी मैं हूँ मरियम और मैं वेलकम करती हूँ आपका MS COOKINGVLOGS में। सो जी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ crispy potato snacks, जो कि अफ्तार के लिए बहुत ही इजी और बजट फ्रेंडली रेसिपी है। और इसकी क्रिस्पीनेस चेक करें आप, कितने क्रिस्पी बनकर रेडी होते हैं ये। इसके क्रिस्पी होने का आइडिया तो आपको हो ही गया होगा। तो चलिए जी अब रेसिपी की तरफ चलते हैं। Potato snacks के लिए हमें सिर्फ दो से तीन आलू चाहिए। ये बहुत ही बजट फ्रेंडली है और बहुत ही टाइम सेविंग रेसिपी है। Potato snacks बनाने के लिए हमें सिर्फ टेन मिनट्स लगते हैं। आलूओं को हमें बारीक बारीक लेयर्स में काटना है। इस तरह से पीलर की हेल्प से भी बहुत ही बारीक हमारे आलू कट जाते हैं और अगर आप नाइफ़ की हेल्प से कट करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। मैं आपको दोनों तरीक़ों से कट करना बता रही हूँ, जो आपको ज़्यादा इजी लगे आप उसी तरह से कट कर लीजिएगा। अब तमाम स्लाइसेस को एक के ऊपर एक इस तरह से तह लगा कर रख देंगे। फिर हम नाइफ़ की हेल्प से इसे बारीक बारीक जूलियन शेप में कट करेंगे। ये देखिए जी मैंने कितने बारीक चॉप किया है इसे। अच्छा जी ये हो गया हमारा पहला तरीका। अब मैं आपको बताने लगी हूँ सेकंड मेथड। इस तरह से पहले बारीक स्लाइसेस हमें नाइफ़ की हेल्प से करने हैं। स्लाइसर की हेल्प से भी ये काम इजीली हो सकता है, आप स्लाइसर से भी इसे स्लाइस कर सकते हैं बारीक बारीक। मैंने यहाँ एक बॉल में पानी ले लिया है, उसमें मैं ये आलू सोक कर दूँगी। आलू क्योंकि कट होते ही ब्लैक होने लगेंगे, इसलिए मैंने फ़ौरन से इसे पानी में डिप कर दिया है। अब हमने जो ये स्लाइस बनाए हैं ना, उससे भी एक के ऊपर एक तह लगा लेंगे और फिर इसे भी बारीक जूलियन शेप में चॉप कर लेंगे। अच्छा आलू हमारे जितने बारीक कटे हुए होंगे ना, तो इतने ही ये क्रिस्पी बनकर रेडी होंगे। अब बाकी के तमाम आलू भी मैं इसी तरह से कट कर लूँगी। पीलर की हेल्प से जो हमने कट किया था उसमें और नाइफ़ की हेल्प से जो हमने कट किया है, दोनों में बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं आया है। आप देख सकते हैं हमारे आलू जो हैं वो कितने नीट और बारीक चॉप्ड हुए हैं। आलूओं को सोक करके मैंने दो मिनट स्टैंड किया है ताकि इसका जो भी एक्सेस वाटर है वो रिलीज़ हो जाए। तमाम आलू मैं एक बॉल में ट्रांसफ़र कर दूंगी। अब देखिए जी हमारे पोटैटोज़ कितने ब्यूटीफुल से लग रहे हैं। ये सिर्फ तीन पोटैटोज़ हैं जो हमारे डिश भर कर रेडी हुए हैं कटिंग के बाद। अब मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ मैदा। मैदा इसमें जाएगा फोर टेबल स्पून भरकर। मैदा डालने से इसकी बाइंडिंग बहुत ही अच्छे से हो जाएगी। अगर फोर टेबल स्पून आपको कम लगे तो आप वन टेबल स्पून मोर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर मैंने इसमें वन टेबल स्पून डाला है। कॉर्नफ्लोर ऐड करने से ये बहुत ही क्रिस्पी से बनकर रेडी होंगे। कॉर्नफ्लोर इसमें ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है या आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। कुटी हुई मिर्चें इसमें जाएंगी वन टीस्पून। अगर आप चाहें तो आप वन टेबल स्पून भी डाल सकते हैं, या आपके ऊपर है कि आप कितने स्पाइसेस खाते हैं। सॉल्ट मैंने अंदाजे से इसमें डाला है वन टीस्पून, आप अपने अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा इसे कर सकते हैं। कुटी हुई काली मिर्चें मैं इसमें डालने लगी हूँ वन टीस्पून भरकर। आपको आसानी हो जाए इसलिए मैं बता रही हूँ परफेक्ट मेजरमेंट, वैसे मैंने अंदाजे से ही इसमें ऐड की हैं।
हमें इतनी अच्छी तरीके से इसे मिक्स करना है कि इसकी बाइंडिंग होने लगे। मिक्स करते करते आलू जो हैं वो अपना पानी रिलीज़ करने लगेंगे, जिससे ये अच्छे से बाइंड हो जाएगा। और इसे मिक्स करने के बाद हमें दो से तीन मिनट का रेस्ट देना है, फिर इसे फ्राई करना है। दो मिनट रेस्ट देने के बाद देखिए जी, ये इस तरह से रेडी हो गया है। आप मेरे हाथों की मूवमेंट को चेक कीजिए। इस तरह से राउंड राउंड करके हमें तमाम जो आलू हैं उसके स्नैक्स बनाकर रेडी कर लेने हैं। प्लेट में हम पहले रेडी कर लेंगे।
और अगर आपने अभी तक मेरी रेसिपी को लाइक नहीं किया है तो जाइए जी फटाफट से मेरी रेसिपी को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा अगर चैनल पे न्यू है तो। और बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें, इससे मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक फ़ौरन पहुँच जाएगी। पोटैटोज़ का मैंने शेप दे ली है, अब हम इसे फ्राई करने की तरफ चलते हैं। एक कढ़ाई में मैंने यहाँ ऑयल ले लिया है, उसे मीडियम फ्लेम पे रखा है। अब मैं तमाम स्नैक्स इसमें डाल दूंगी।
फ्लेम हमारी मीडियम ही रहेगी, अगर हम इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो फ़ौरन से ये जल जाएंगे। कुकिंग टाइम इसका है फोर टू फाइव मिनट्स, क्योंकि ये बहुत ही बारीक शेप में कटे हुए आलू हैं तो इसे गलाने की इतनी नीड नहीं है, बस इसे हम फ्राई करेंगे। देखिए जी, ये फ्राई भी हो गए हैं झटपट से और हमारा कितना अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब मैं इसे निकाल लूँगी। अगर आप बिल्कुल ऐसे ही Potato snacks बनाना चाहते हैं तो आप मेरी रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा। इंशाअल्लाह आप बिल्कुल ही क्रिस्पी Potato snacks बनाकर रेडी कर लेंगे बहुत ही ईजीली।
माशाअल्लाह इसकी लुक चेक कीजिए, ये सिर्फ तीन आलूओं में हमारे डिश भरकर रेडी हुए हैं।
इसे केचप, चटनी, ग्रीन रायता, आप जिस भी चीज़ के साथ सर्व करना चाहें कर सकते हैं। चलिए जी, अब कर लेते हैं इसकी टेस्टिंग। क्रिस्पी होने का अंदाज़ा तो आपको हो ही गया होगा। रेसिपी पसंद आई हो तो बनाकर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में आके मुझे बताइएगा कि कैसे बने। वीडियो को लाइक करना आप लोग भूल जाते हैं, मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा।
चलिए जी, मुझे दीजिए इजाज़त, मेरे आने वाली नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।